स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे कार्बन एवं उसके यौगिक, जो हमारा चैप्टर है चैप्टर फोर, और ये इसके अंदर बहुत सारे MCQs दिए गए हैं, लेकिन ऐसे top -20 MCQs की आज बात करेंगे जो परीक्षा में बार-बार पूछे गए हैं और जिनके आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। तो बहुत सारे क्या होता है कि बहुत सारे अगर हम MCQs पढ़ लेते हैं तो हमें प्रॉपर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं रह पाता, और एग्ज़ाम जैसे कल है या परसों है तो हम ऐसे कौन से MCQs देखें जिससे हमारा फोकस हटे नहीं और हम उन पे बहुत अच्छा काम कर पाएँ, और अगर वो एग्ज़ाम में आते हैं या टकरा जाते हैं आपको तो आप उनका सही सही आंसर लिख के आएँ, क्योंकि आपको भी पता होता है कि आप कितना भी याद कर लो, लेकिन जितना पोटेंशियल तुरंत की स्टडी में होता है, जितना ज़्यादा आप याद रख पा रहे हो, जितनी आपकी कैपेसिटी है, उसी से नंबर आएंगे। तो हमें क्या करना होता है कि जो एग्ज़ाम में जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक रहते हैं या जो MCQs रहते हैं उन पे फोकस करना चाहिए। और इसी उद्देश्य को पूरा करते हुए मैं आज आपके लिए आ, बात करूंगा कार्बन एवं उसके यौगिक के बहुत ही महत्वपूर्ण 20 प्रश्न। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं। और इसके पहले मैंने अध्याय तीन के लिए भी बना दिया है, तो वो वीडियो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वो भी देखना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो इसमें पहला दिया गया है कि कार्बन कितने बंध बना सकता है, तो इसका सही जवाब होगा कि कार्बन चार बंध बना सकता है। तो आप इसमें बहुत ही आराम से टिक लगा सकते हो कि कार्बन चार बंध बना सकता है। कार्बन की संयोजकता ही चार होती है, इसलिए वो चार बंध बनाएगा, क्योंकि इसके बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये चार इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी कर लेता है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, कार्बन है एक, चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे कि अधातु है, धातु है, उपधातु है कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो कार्बन की यदि हम बात करें तो कार्बन एक अधातु है, पी ब्लॉक का तत्व है, इसलिए अधातु है। तो अधातु याद रखना है, कार्बन धातु नहीं है, कार्बन क्या है, अधातु है, याद हो जाएगा ना। नेक्स्ट देखो, निम्न में से कौन कार्बन का अपर रूप नहीं है। तो देखो, हीरा कार्बन से मिलके बना होता है, ग्रेफाइट भी कार्बन से मिलके बना होता है, फुलेरिन भी कार्बन से मिलके बना होता है। कार्बन के तीन अपर रूप होते हैं, ध्यान रखिए, हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरिन। कार्बन के तीन अपर रूप होते हैं, हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरिन। लेकिन यूरिया कार्बन से मिलके नहीं बना होता है, इसमें अदर चीजें होती हैं, प्योर कार्बन से मिलके नहीं बना होता। तो इनमें ध्यान रखिएगा कि हीरा, ग्रेफाइट और फुलेरिन ये तीन कार्बन के अपर रूप हैं। तो इसमें से कौन सा नहीं है, यूरिया नहीं है। देखो नहीं है पूछा गया था, ये भी याद रखना होता है एग्जाम में। इसके बाद अगर हम चौथे क्वेश्चन की बात करें तो निम्न में से कौन विद्युत का चालक होता है। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और बताना है कि इनमें से कौन विद्युत का चालक है। देखो, हीरा में से विद्युत का चालन कभी भी नहीं होता है, फुलेरिन में से नहीं होता, अमोनिया में से नहीं होता, ग्रेफाइट में से होता है। क्यों होता है? क्योंकि ग्रेफाइट में एक मुक्त इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ग्रेफाइट। टिक लगाते जाना, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पे डिटेल में नहीं समझा रहा हूँ, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत मैं बताता जा रहा हूँ ताकि आपको एक मेमोरी बन जाए कि हाँ इसमें से विद्युत का चालन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एकल बंध वाले कार्बनिक यौगिक कहलाते हैं, जिनमें सिंगल बॉन्ड हो। तो एक बंध वाला कार्बन, जैसे आपने कार्बन कार्बन की चेन होगी कि कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड लगा है, तो वो वाले यौगिक क्या कहलाते हैं? संतृप्त यौगिक कहलाते हैं। याद रखिएगा ना, संतृप्त यौगिक कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो इसमें पूछा गया है एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच फाइव है, तो इसमें कितने बंध होंगे। अब इसको थोड़ा आपको रफ में समझना पड़ेगा। तो जैसे एथेन का सूत्र होता है सी टू एच सिक्स, तो इस हिसाब से अगर आप इसका स्ट्रक्चर बनाओगे तो दो कार्बन होंगे और छह हाइड्रोजन, एक दो तीन चार पाँच छः। तो इस तरीके से अगर आप हाइड्रोजन यहाँ लगाओगे, यहाँ देखो यहाँ हाइड्रोजन लगाओगे तो एक दो तीन बंध और चार बंध, पाँच छः और सात बंध, टोटल सात बंध आपको मिलेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा वो कितना होगा, सात सहसंयोजक बंध होंगे। तो इसको भी आप लिख लेना अच्छे से। इसके बाद वायुमंडल में कार्बन किस रूप में पाया जाता है, इस चीज को आपको लिखना है कि वायुमंडल में कार्बन किस रूप में पाया जाता है। तो देखो अल्प मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में कार्बन पाया जाता है वायुमंडल में, ठीक है। अब जैसे इसका आंसर कोल नहीं हो सकता क्योंकि कोल तो खनिज होता है, वो तो धरती में पाया जाता है, वायुमंडल में थोड़ी ना पाया जाता, इसलिए अम्ल मात्रा में, सॉरी अल्प मात्रा लिखा है यहाँ, अल्प, ठीक है, अल्प मात्रा में कार्बन डाई कार्बन मोनोऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड। आगे बढ़ते हैं। बकमिस्टर फुलेरीन एक अपर रूप है, इस चीज को आपको लिखना है। तो किसका है ये, तो आंसर है ये कार्बन का अपर रूप होता है। बकमिस्टर किसका होता है, फुलेरीन शब्द आपको यहाँ पे दिखा, तो फुलेरीन क्या होता है, कार्बन का ही अपर रूप है ना, तो वैसे भी बन जाएगा। और वैसे हमारा चैप्टर भी कार्बन का है, तो अगर चार ऑप्शन है और कहीं कार्बन लिखा है तो ज्यादातर चांसेस होते हैं कि उसमें कार्बन सही होगा, क्योंकि कार्बन और उसके यौगिक का एक चैप्टर ही है। आगे बढ़ते हैं। जैसे हमसे पूछा गया है कि निम्न में से किस यौगिक में बॉन्ड OH एक क्रियात्मक समूह है, तो इसमें से बॉन्ड OH, OH के लिए हम बोलते हैं ऑल। अगर आयु आपने IUPAC अच्छे से पढ़ी है तो OH के लिए क्या बोलते हैं, ऑल। तो देखो इसमें ब्यूटेनॉल, इसमें तो बी नंबर का सही हो जाएगा, बाकी किसी में ऑल नहीं लिखा है आखिरी में, सिर्फ ब्यूटेन में ऑल जुड़ा है तो ब्यूटेनॉल, तो बी नंबर का सही हो जाएगा। इसके बाद साबुन के अणुओं में चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो साबुन के अणुओं में सिर्फ एक बात याद रखिए कि जल रागी सिर होता है, जल रागी सिर होता है एवं जल विरागी पूंछ होती है, बस। मतलब जल के साथ में जो स्नेह है, मतलब जल के साथ में जो जुड़ सकता है जल रागी कहलाता है, और जल विरागी मतलब जो जल के साथ में बंध नहीं बनाता उसे जल विरागी पूंछ कहेंगे। तो साबुन में एक ही पॉइंट हमेशा याद रखिए, जल रागी सिर और जल विरागी पूंछ, तो साबुन का है। बाकी इस पे ध्यान मत दीजिए नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो जल रागी सिर एवं जल विरागी पूंछ होती है। आगे बढ़ते हैं।
निम्न में से कौन सा समान सजातीय श्रेणी का सदस्य है? समान सजातीय श्रेणी, देखो इधर अगर हम देखें यहाँ पे, यहाँ पे सदस्य नहीं है लिखा है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सदस्य नहीं है। तो देखो यहाँ पे ये मेथेन है, सी टू एच सिक्स, ये एथेन है, तो एक ही श्रेणी है एल्केन श्रेणी, मेथेन, एथेन और ये प्रोपेन है, क्योंकि सी थ्री एच सेवन। इनमें देखो हाइड्रोजन की संख्या कार्बन की संख्या के दोगुने से दो अधिक है। देखो इसमें एक कार्बन है तो उसका दोगुना दो, दो से दो अधिक चार। इसमें दो कार्बन है तो दो का दोगुना करो चार, चार में दो जोड़ दो हो जाएंगे छह। तो इसमें क्या है कि कार्बन और हाइड्रोजन दोगुने से दो अधिक है, लेकिन इसमें केवल दोगुना है। इसमें क्या है दोगुना, देखो इसमें यहाँ पे दो दूनी चार और प्लस दो, लेकिन इसमें चार दूनी आठ ही हो रहे हैं, तो ये अलग सा है, तो इसमें टिक लगा देना। इसमें देखो यौगिक C H three, C H two, C H O का सामान्य नाम क्या है। देखो जिसमें सी एच ओ लगा है, सबसे पहले एक बात हमेशा याद रखना, वो बात क्या है मैं आपको बता दूं, सी एच ओ अल शब्द का यूज होता है, जहां भी सी एच ओ लिखा हो वहां पे अल होता है। तो देखो इसमें एथेनल है, नहीं हो सकता क्योंकि तीन कार्बन है, एक दो तीन, तो प्रोपेनल सही हो जाएगा। तो इसका ए नंबर का सही होगा प्रोपेनल। इसके बाद अगर हम बात करें एल्काइल सजातीय श्रेणी का सदस्य है एल्काइल, तो क्या होगा एथाइन, एल्काइल एथाइन मिलता जुलता है ना, प्रोपेन नहीं हो सकता, एथीन नहीं हो सकता, मेथेन नहीं हो सकता, एल्काइल एथाइन एक सा स्वर है ना, तो यही लगाओगे। नेक्स्ट है निम्न में से कौन एल्कीन का सामान्य सूत्र है। एल्कीन मतलब दुगना, तो केवल दुगना, देखो C N H two N यही होगा ना, C N H two N, तो एल्कीन का हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए एल्केन का तो C N H two N plus two, अभी एल्कीन का पूछा है, एल्कीन मतलब C N H two N. आपको याद रखना, मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखो एल्केन का क्या होता है, एल्केन का होता है दुगने से दो अधिक, ये देखो, और एल्कीन का क्या होता है, एल्कीन का केवल दुगना, यानी C N H two N केवल दुगना। तो ये देखो निम्न में से कौन एल्केन का सामान्य सूत्र है। देखो एल्केन का पूछ लिया ना, तो एल्केन में दुगने से दो अधिक, यानी बी नंबर का सही होगा। बस इतना सा दिमाग लगाना है, ये दोनों क्वेश्चन अच्छे से बन जाएंगे। इसके बाद थोड़ा सा मैंने क्या किया है, यहाँ पर रिक्त स्थान ले लिए हैं, क्योंकि ये भी आते रहते हैं एग्जाम में, तो ये MCQs तो नहीं है लेकिन फिर भी हम यहाँ पे शामिल करेंगे। तो सिरके में क्या होता है, सिरके में होता है एसीटिक अम्ल, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो एसीटिक अम्ल। सिरके में क्या होता है, एसीटिक अम्ल होता है। इसके बाद कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, तो आपने पढ़ा ही हो, कार्बन की संयोजकता कितनी होती है, चार होती है। अब आगे देखो सी एच फोर अणु में खालिस्तान संकरण होता है, ये बहुत ही खतरनाक खालिस्तान है, ये आ जाता है तो बनता नहीं है। सी एच फोर में कौन सा संकरण होता है, एस पी थ्री संकरण होता है, याद रखिए, क्योंकि इसमें चार सिग्मा बंध होते हैं इसलिए एस पी थ्री संकरण होता है। सी एच फोर अणु में कितने सिग्मा बंध होते हैं, चार सिग्मा बंध, ये भी याद रखना, ये आपको कहीं नहीं मिलेगा, सिर्फ यहाँ मिलेगा। देखो आगे सी और एच से प्राप्त यौगिक खालिस्तान कहलाते हैं, यानी कार्बन और हाइड्रोजन से प्राप्त यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। तो सिंपली आप भर देना हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं।
नेक्स्ट है, कार्बन प्रकृति में विभिन्न रूपों में पाया जाता है और इसके खालिस्तान कहलाते हैं, और ये रूप इसके खालिस्तान कहलाते हैं, तो इसे कहते हैं अपर रूप, तो इसे कहते हैं अपर रूप। नेक्स्ट है, कार्बनिक यौगिकों में हाइड्रोजन को विस्थापित करने वाले तत्व क्या कहलाते हैं। ये वाला मैंने लाइव किया था जब किसी पे बना नहीं था, इसका सही सही आंसर होता है विषम परमाणु, और ये आप याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है विषम परमाणु। नेक्स्ट आखिरी देख लेते हैं, शराब में खालिस्तान होता है तो सबको पता है एथिल एल्कोहल होता है। तो इस तरीके से हमने इतने सारे MCQs देखे, लगभग 22 MCQs हैं, भले ही मैंने टाइटल में 20 लिखे थे, उससे ज़्यादा ही है। तो आपको कंटेंट तो भर भर के मिलेगा, टेंशन नहीं लेनी है। और बहुत सारे वीडियोज़ अगर आपको देखना है तो आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे, जो चैनल का नाम है Free Online coaching, और वहाँ से आपको ढेर सारे वीडियो लेक्चर इसी तरीके के मिलते रहेंगे। और डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेना। चलिए वीडियो लंबा ना हो इसलिए आप, आप विदा दीजिए। Thank you.